गुड मॉर्णिंग नेक्स्ट टॉपिक है अटोमिक स्कैट्रिंग फेक्टर और अटोमिक फॉर्म फेक्टर अपकाइक इकेशन ड्राइव किती सी ब्रेक्स ड्रेक्स केशन के टूडी सांथिताइज जिकर स्थो आन लेंबडा एवाली जड़ी कंडीशन है डाया फ्रेक्ष बीजिसों में उस्काइट अर्यार हो यांदैशिपा रूत्स पॉइंटो फब ये हमोग्स हो ये मैं श्केटव प्रटी ने है एक्चिल क्रिश्टल दे विछ की है इंतेंसी ओफ बीम डाइफ्रेक्ट हो रहा है उसी इंतेंसे डिपेंट कर रही है ज्प्रकुपिंग ऑफ अटम जी इंदा यूनियर सेलिऊ जूनियर सेलिट के में दे आटमी स्केट्रिंग पावर से इन्य आटम्स ले शी और फफिट परविदीव आपिनेशन आप्पां स्ड़ी करांगे अपोन ऊसमेर आत्यू बेशी आप Casey दी न्यख़क्टर में कि ए है एक श्पोस ए अपने को ले सेंटर है कि एटम दा सेंटर ए तो सारे ज़ड़ी अलेज वाले इलेक्टरों से ओ रहेंज की में स्फेरिकल स्मेट्रिक मेनर दी स्पोस्पोस अपने को ले डीवी हैं जड़ा समाल वॉलीम अलिमेंट है एड पूजिशन आर बैक्टर ते ज़ड ज़्याब आर है गया ओ रेडीस है इस Eltern द द आए गास्ति कि एम नार अगर यह वड़ऴ właści वाली्म एलिमेंट दे ली कुले को लेकिनी है जित्ट ऑसे रोी रेमाल दिना ओर्ट कर दद जो किनना है गा, ρो र इंटू वॉलियम ता अपने को ले चार्ज किनना है, ρो र इंटू डीवी फॉर्स्ट रॉफ अपा जड़ी स्केट्रिंग करांगे, स्पोस, ρो र डीवी दो हो रही है एन्ट फेरो उससो बाद अलेक्ट्रोंद हो रही है suppose N नोग अपा रिपरसेंट किता इंसीडेंट वीम देना हो तो N नोग अपा रिपरसेंट का रहे है स्कैटर वीम देना हो नौ जड़ा स्कैटरिंग है अकर सो लॉंग दर ड्रेक्शन N उन जड़ी scattering along के डिरेक्शन नाल हो रही है एन बेक्टर दिरेक्शन है एन बेक्टर अपने कोड़े की है कै scattering vector जड़ा normal होगा reflecting plane दि दा phase difference between the radiation scattered at the origin and that scattered in the element dv at r is given by अगर जड़ी यां dv तो अपने कोड़े scattered हो रही है जड़ी यां अपने radiation scattered हो रही है वो रीजन दो उनना ता जड़ा phase difference हो calculate करांगे अपना 2pi upon lambda into path difference अपने कोड़े किन्ने r vector dot n vector r dot n vector नुगा अपने लिख सकते है rn into cos phi ये जड़ा फार्मूला अपना पिछले देविच भी कित्ता सी पिछला टापिक कित्ता सी Lewis equation वाला ओ देविच ते phi अपने उकले एंगल है गे आरते n देविच कार अगर आपने वड़ा n है गे एवाले n दे अपने वेल्यू कैलकुलेट करिए n is equal to 2sin theta ये भी अपना प्रूव कित्ता सी Lewis equation वाले देविच दुन्ने रिजल्ट आप उत्ते चक लेने है ते एथे अपना कि ये एस वाली equation देविच एन दी वेल्यू पुट करांगे ता ये बन जिगा ये वाली 4p on lambda into sin theta नों mu पुट कर दांगे ता ये जिगा ते मियू आजिगा मियू r into cos phi अपने कोले रह जिगा हुन जेडा part अपने कोले scattered हो रही है फ्राम electron अगर ओजा amplitude आपड दी वेल्यू ए इंटु इदी वापर आईटा के x minus omega t है x आगे जिनना distance cover का रही है अलोंग n वेक्टर ते नाल जेडा scattered हो रही है उसते नाल जिनना x distance cover किते हैं ते k अपने कोले की है wave number which is equals to 2pi upon lambda हुन आपके एक के हासी वी जड़े electron तो scattering हो रही है ते एक अपने कोले volume element तो हो रही है अगर आपके volume element ते के एह दे विच गाल करिए ओत्या अपने कोले amplitude नों आपके में शो करांगे by the location a e d power eta k x minus omega t plus i eta phi r phi r आपने कोले एक phase reference हो रहे है इंटू हुन charge rho r इंटू d भी बन जेगा एह दे विच आप eta common कर लांगे ता e d power eta k x minus omega t plus phi r है जेगा अगर आपड़ df है जेड़ा small atomic scattering factor उसे नों define करिए तो अपने कोले किया जेगा amplitude of radiation scatter from the atom to the electron एज दोने values नों आपड़ की करतांगे divide करतांगे divide करन तो वाद हुन आपने कोले a e d power eta k x minus omega t एकदर भी है गा है एह जे विच दोने cancel तो उपर की रहे जेगा e d power eta omega eta phi r rho r into db फिर आपकी करने एवड़े phi r दिए वेली पुट करदांगे mu r into cos phi into rho r into db next है हुन आपकी df calculate किता है अगर आपका whole volume देली whole atom देली calculate करांगे तो आपकी करदांगे integration integration दे विच आवली टम आपने कोले integration दे विच आजेगी हुन आपका first जेड़ी distribution डिसकस किती सी एलेक्ट्रों सी ओ आपका कहा सी भी origin दे आलेत वाले किया spherical symmetry है that means जेड़ी आपके integration करांगे spherical coordinates से करांगे which is r and phi first of all आपका dv calculate करांगे volume element area into thickness area नूँ आपका लिख सकते है circumference into width into thickness यहुन area अपने कोले किन्ना है गए जे r sin phi radius अपने कोले width r dv है ते thickness किन्नी है कि यह ring दी dr है आवले diagram दे नाल dr अपने कोले थिकने से road r dv विड़्थ है ते r sin phi किया है गए radius है गएन अपने कोले volume आजेगा 2 pi r square sin phi dr into d5 आवली जड़ी value दी विदी अपने थे put करदांगे ते double integration होजेगी over r थे 5 spherical coordinates हुने एजे विच integration अपने 5 दी गल करिये 5 दे विच केडा जगा इदी पाबर item mu r cos y sin phi into d5 एजे integration है गए value 2 sin mu r upon mu एथे अपने अपने अगेन value put करदांगे थे की बंजेगा 4 pi 2 दे नल 2 multiply 4 pi r square rho r sin mu r upon mu r into d r अगेर अपन थिटा दी value थिटा की है ओजी value ने अपने 0 कर दिए ते mu दी value भी अपने कोड़े 0 बंजेगी ता sin mu r upon mu r की correspond करेगा 1 ता f ने अपने की लिख सकते है 0 to infinity 4 pi r square rho r into d r sin mu r upon mu r दी value 1 अगेर 4 pi r square rho r into d r is a change in a spherical shell of thickness is a charge in a spherical shell of thickness d r and radius r अगेर अपने कोड़ स्फेरिकल श्रेल दी थिकने जडी आरे रेडिस आरे जैन टोटल चार्ज दी value गिया 4 pi r square rho r into d r तो यह समकी जब को लिख दांगे अपने जैड़ देकोल हुन f है तो ड़ अटोमिक स्केट्रिंग फेक्टर जैड़ देकोल कोड़ होएगा जदु थिट्टा दी value 0 है अगर थिट्टा दी कोई भी value देली f है जड़ा अपने कोल लेस देन होएगा जैड़ नेक्स्ट आप एक अग्जाम्पल लेके चलें हैं अलोमीनियम मैटल देली एज़े विच आपर डिसकर्स करांगे विरियेशन साइन फाइपों लेम्डा दी ती अफ अटोमिक स्केट्रिंग फेक्टर दी जिद्टा आप अप्लिचूड लेके चलें साइन थर्ण। पांटड हैं अपने कोट धेर फ अपने लेकले की उल्ड उन्ड ने में फीलिएट डिक्री उन्ड दी जारी एक तैंे लेक्टे पना साइन फाइं फाई हमम्दा लेCalउकि यह इंक्री जार ले उन्ड smoother दिद्ध वेलिए of डिक्रीज ओं एफ देनाव